के महिने में हमने जितने भी रिविजन सेरीज किया है रिविजन सेरीज में क्या करते हैं बैसिकली रिविजन सेरीज में हम दो थी महिने पहले का हैं रिविजन सेरीज करते हैं जैसे कि आपको रिकॉल हो जाए थोड़ी याद आ जाए कि क्या उस समय क्या होता वह वर्ड सब को एक पुरे वीडियो में कंपाइल कर दिया है और जिससे कि आपको अन इंटरॉप्ट रिविजन होता रहे और यह वीडियो पुरा देखिए और बहुत सारे वर्स हैं इसमें तो जहले शुरू करते हैं आज का सेशन और हैपी लॉर्निंग को जिए शुरू करते हैं पहला वर्डर इस्टब आउट इस्टब कर मतलब होता है इसपर का मतलब होता है स्पर का मतलब होता है इसा कुछ तो उकसाना प्रेडिट करना तो किसी क्राउट को या डिबेट को इस पर करना इस इस में बोलते हैं स्पर करना प्रेडिट के बारे बात हो रही है ठीक है नेस वाटिज इंड्यूस इंड्यूस से क्या मतलब होता है किसी चीज को करवाना चाहिए ठीक है तो कॉस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्थू इस चेहते हैं कमालम ही होगा लिफिन अन्हें पर मतलब होता है स्ट्रॉंग यह संथिंग वर्यूस इंपोर्टंट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्? वेरी स्ट्रॉंग सब्सक्राइब होता है एग्रेमेंट चीक है तो इसका एक वैरियंट है इसके प्रणूसेशन पर ध्यान देशेगा बारिंग का मतलब होता है बारिंग का मतलब होता है एक्सेट फॉर या फिर अगर इसका यूज़ देखा जाए बारिंग रेंग मैश विए हैल्प तुमारों मतलब अगर बारिश नहीं होती है तो मैश तो कल पक्का होगा इसको फॉड़ दे तो पक्का होना है ऐसा ठिक है तो यह होता है बारिंग यह जरन्ड यूज़ हुआ यहां पर चिक है इसका मतलब बारूम है आपको कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए इसका मतलब होता है कि जैसे चीज़ें डेवलप हो रही है होनी चाहिए उसके अलग डेवलप होना चीक है तो यह बगता ट्रेंड फ्रेज है थोरा यूनिक सा फ्रेज है इसका मतलब यह आत रुखेगा आर्डिन कॉंपरेशन में पुछा दाता है चीक है इसका मतलब होती है ते कई सब्सक्तों का मतलब होता है तो कई सारी चीज़ें नेरिते तो इसका क्या मतलब होता है मतलब होता है डिसदिजिव पॉइंट वरी इंपॉर्टेंट वरी सेंटर पॉइंट ठीक है या फिर कॉमर्स की जो स्टुटेंट सेंगे उनको जब बनाते होंगे तो सबसे नीचे आता है प्रॉफिति लॉस का तो वह उसे भी बॉटम लाइन क्याते हैं पहला वाट है कॉं जो आप किसी को कुछ छूप देते हैं कुछ डिसकाउंट देती हैं कुछ करने देते हैं जिससे कि कुछ सिच्वेशन कम डिफकल्ट हो जाए चीक है अंत में आई-उ-एन लगा हुआ है यह क्या होगा एजेक्टिव नाउन वर्ड प्रोनाउन कंजेक्शन इनेजेक्शन अच्छ इंड एक साथ बोलते हैं उसके एक पार्टिक्वल मिनिंग निकल के आता है वह है अच्छा यह दो वर्ड का एक कॉंबो थेंगा है तो यह क्या है इसका मतलब यह एक और सी फ्रेजर वर्ड होगा या तो फ्रेजर वर्ड होगा या एडियम होगा ठीक है अगर एक से यह आदा हैं तो पीजिए नेक्स वन देज़ा इस इन्टिनेशनल वर्ड ब्लॉक इसका क्या मतलब बता है इंट्रेशन में यह कह रहा हूं क्योंकि इसका इस्का इंट्रेशनल पर्श भीजिए टृष्टपर्ण सब्लों फ्लॉसी ब्लों मतलब होता है अगग ग्रुप अपकंट्रिचिं इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब क्या होता है प्रेक अवे का मतलब होता है having separated or advocating separation from other entity ठीक है तो separation को सीख करते हैं उसका मतलब होता है तो यह क्या हो सकता आपके साथ से noun adjective word pronoun ओके इसको ऐधा noun भी यूज करते हैं ऐसा नहीं है लेकिन उसको वहां पर meaning हलकी से चेंज वाती है यहां पर having separated हुआ है noun जब करेंगे तो वह separation हो जाएगा ठीक है next word is de-escalation इसका क्या मतलब होता है escalator तो आप जानते होंगे escalation भी जानते होंगे de-escalation उसका opposite होगा right तो de-escalation मतलब होता है reduction in intensity of a war crisis तो जब कोई जहां पर कोई रणा ही हो रही हो और हो तो रखका मुझा genticity तो उसे de-escalation बोलेगे ठीक है यह क्या है reduction है ion तो फिर यह noun और राइट next one is a word encircle encircle के क्या मतलब होता है circuit से related है ठीक है इसका मतलब होता है form a draw a circle around और यह तो geometry में लग रहा यूज होता है लेकिन इसका मितलब इसको तब भी क्यूज करते हैं जब जैसे रूस की सेना नहीं उक्राइन कुछ आड़तार से घेल लिया तो उसको भी अंसर्केट बोल सकते हैं ठीक है यह क्या है वर्भ है नाउन है obvious right verb है ठीक है next one is we all know envelope envelope क्या होता है लिफाफा होता है लेकिन यहां पर क्या मेंनिंग है इसकी एक और मेंनिंग होती है देखते हैं इसकी मेंनिंग बताते ही है तो मांटन अटैक हो ठीक है उसका मेंनिंग होती है तो लगा हुआ है क्या होगा यह विच पार्ट फिच्विच विप्या फॉर्म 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 फ prevent something to criticize something भी होता है चीक है शूट डाउन क्या है यह दो है वर्ट इडियम होगा या फ्रेज होगा इस सब फेजर वर्ट चीक है नेक्स फोन इस वर्ड बैकड्रॉप बैकड्रॉप पर क्या मतलब होता है किसी चीज के पीछे का और equivalent जो सट होता है जीज को सेट गर्वोर्ट का साय किया है वो इसको बैकड्रॉप के लिए cuz डाउन के इस पीजिए पीस सबनें देविस अंग्रीज के समय की बात करते हैं तो वो बैक्टॉप हो गया चीक है यह क्या है अम बैक्टॉप कॉंटेक्स्ट है अन्वर्मेर्मेंट की बात हो रही है नो रही है यह नेक्स वन विलसी टेक टॉल एक तरह किया मतलब होता है नुदा है इसका अंट बता है यह सीडिस बैद एफक्ट रही है नो चीक है यह विश्ट पाल्कॉप इस बिढून हो इसका है न इत्याद्ट बोलर्राइशन स्क्यान ड़ुमत बढ meeक्टॉपन तरह को यह तो ने था एक परकिन वस्ट करूए सब्सक्राइब से उठीने इन सुनकों अगर्सी हॅ क्टीब अदुन तो एक रिफवसेया चाहिए निए। कि जब्सक्राइब करना कि कह सकते हैं इंडिया में बीजैपी और कॉंग्रेस के डिवाइड करना है चीक है या तो कोई पीज़े भी या कॉंग्रेंस है और पार्ट फिच कौन सा है यह अंतिम में आयो है ने हुज़े बता ही इस पार्ट फिच रज़े बेलॉंग टू इसके प्रणसेशन में ध्यान दीज़ेगा फटीग फटीग का क्या मतलब होता है यह क्या है यह क्या है नाउन है अजक्टिव है वर्ब है प्रोनाउन है वर्ब है यह नाउन है नहु hepいきन के लिव royal देयृक्टिविक ल यू क्षेशका प्राइक ता चांति चीनलों में अग। विचा मतलब होता है क्या मतलब है न्चैन्ञ पर्दल्ण में न बताता हू देम Temperasy उन पर होन ben Haim एक उसे बिस पर दो नहीं क्पराब को जो सुखता हुआ। यार काल बूद नहीं वान प्राइए। एक उसका प्राइए। एक अंत मेत अंत में अन्त है। पारों स्वीच पारों यह स्वीच में जो नौई आउन रही हुआ। इसका क्या मतलब होता है? अनसेलेबल का मतलब होता है, without flaws, without any loopholes, इतना perfect kind of thing, ठीक है? जिसके कुछ कमी ना निकाल सके यह क्या है? अन्त में A-B-L-E है which part of speech is it? as active, right? next word is rhetoric, इसके pronunciation में ध्यान दीजेगा rhetoric, इसका political sense में यादागी होता है okay, rhetoric का क्या मतलब होता है? rhetoric का मतलब होता है using language effectively to please or persuade तुझ जट चुनाओं के पहले नितागर्न आते हैं और बोलते हैं यह कर देंगे और वो कर देंगे उसे कहते है rhetoric, चीक है? यह क्या है? part of speech is a noun, right? next word is add a low app very interesting जसे, बताए क्या मतलब होता है? app का मतलब बताए क्या होता है? okay, app का मतलब होता है decline, चीक है? तो एक तो पहले से decline है उस पे भी low decline पे है you know, low level पे इसका मतलब होता है in a weakened or depressed state you know, पहले से ही decline हो रहा है उसमें भी low पे है चीक है? यह क्या है? it's a phrase next one is drubbing okay, drubbing का मतलब क्या होता है? a sound defeat you know, अच्छे से अच्छी तरह जो हार होती है वो होती sound defeat यह क्या है? it's a noun next word is sub-altern very interesting word again यह जो sub है न इसी sx synonym यह जो sub से शुरू होता है चीक है? इसका तो इसकी meaning है person holding हा sub-ordinate position सब-सब याद रहेगा चीक है? what is it? verb adjective, noun pronoun, conjunction, interjection is a noun next word is citadel इसके परन सेशन बे धिहान दीजेगा citadel इसके meaning मुझे comments box में बता ही है तो एक सवरचित जगह चीक है? तो वह citadel का मतलब होता है and what is it? which part of speech? last, protracted interesting word again इसको protracted से confusion मत होईगा इसकी meaning मुझे comment box में बता ही है okay इसकी meaning है relatively long in duration you know जितना expected है उसे थोरी ज्यादा लंबी duration की सरसे and what is it? it's an adjective first word is malfunction malfunction है क्या मतलब होता है? मुझे बताएं if possible please comment in the comment box okay malfunction function मतलब कुछ भी काम करना तो मार जब लग जाएगा prefix हो जाएगा inability to function properly failure to function normally failure मतलब है इसका which part of the speed does it belong to? any idea? failure what is your failure? no next one is probe quite interesting word इसा meaning बताएं मुझे comment box में mention करें okay probe का मतलब होता है an inquiry into unfamiliar or questionable activities okay तो probe का मतलब होता है कि जो भी कोई भी questionable activities है जो activities है तो फिर unfamiliar है उसमें inquiry करना again it's an inquiry inquiry क्या होगी? adjective, verb, noun it's a noun next one is a very interesting French word इसके pronunciation पर द्यान दीजेगा charge d'affair charge d'affair इसका मतलब क्या होता है यह Hindu capital में used हुआ तो यहां पर आया है इसका मतलब होता है subordinate जैसे कि हमारे प्रसिडेंट है उनका जाशे दाफया होंगे vice president तो असब होगे diplomat who substitutes for an absent ambassador or minister की diplomat है जो sense है वो diplomat का है diplomat क्या होते है which part of his speech does the diplomat belong to हम राइट चले हांगे loophole, next one is loophole loophole क्या मतलब होता है सोचें loophole का मतलब होता है ambiguity चीक है तो generally loophole जो है law के बारे law के respect में rules के respect में होता है कि उनमें कुछ कमी निकालते है rules में जिसकी वह से कुछ evade करना असान होयाता है चीक है आप टैक्स के बारे में करें आप टैक्स इवेट करते हैं तो आप टैक्स बचाते हैं चीक है तो यह loophole का मतलब होता है ambiguity ambiguity क्या होती है जिसकी एक ज़्यादा meaning interpretation कर सकता हो तो यह क्या होगा part of speech noun right next word is fixation fixation में क्या मतलब होता है if we think a short word of fix fix fixation का मतलब होता है an unhealthy and compulsive preoccupation with something or someone चीक है तो preoccupation मतलब की you know you are keeping yourself preoccupied मतलब की आप अपने आपको engagement कर रखे कि आपको यही करना और कुछ भी नहीं करना है और इसी यह unhealthy हो जा रहा है because you are doing again and again the same thing और यह compressive मतलब you are doing it by compression for example if I have I have my fixation on my YouTube video views कि कितने views गया कितने subscription आया मैं हर कंटे चेक करता हूं चीक है तो that is something called fixation it is unhealthy and compressive चीक है अब यह preoccupation है main senses का preoccupation क्या हुआ noun adjective verb adverb alright next one is word fray let me know in the comment section okay fray का मतलब होता है make or become weekend कमजोर कर देना ठीक है यहां पर इसका sense निकल क्या रहा है तो to लगा हुआ है becoming week weekend की बात हो रही है तो क्या हुआ यह next word is hypersonic hypersonic का मतलब होता है any idea hyper hyper लगा हुआ है hyper अगर लगा हुआ है prefix है तो इसका मतलब की कुछ ना कुछ बहुत extreme की बात हो रही है okay let's check the meaning moving at more than five times the speed of sound sound की speed से भी पांच गुना तेज चलना ठीक है क्या है यह knowledge active verb, adverb, preposition, conjection, intersection idiom it's an adjective next word is eco eco क्या होता है क्या मेनिंग होती eco की यहां पर ego का मतलब है वो repetition है वैसे eco generally जब आप किसी पहार यह से चिम जाते हैं और जो से चिलाते हैं तो आवाज गुंच के वापस आती है उसे eco कहते है और चुकि एक बार आप बोलते हैं और तीन चाह पर आवाज वापस आती है इसलिए उसे repetition होती को यहां पर प्रूश किया गया है और यह क्या है part of speech now next word is dogfight ठीक है dogfight है क्या मतलब होता है कुछ हैं तो आपको इंडिया पकिसान के बीच होता यह दो तीनी साल पहले dogfight मतलब होता है area engagement between fighter planes ठीक है तो जब fighter planes हवा में होते हैं और उनकी भी जगा कुछ engagement कुछ रढ़ाई होती है तो उसे dogfight क्याते है ठीक है engagement है sense engagement का क्या मतलब होता है क्या है यह now right next word is nevertheless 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 का मतलब होता है in spite of that notwithstanding इसके बावजूद nevertheless और यह कौन सा part of speech है अभी तक अधरी से mention नहीं है इस part of speech को यह है adverb first what is sanction section क्या मतलब होता है wait for five to seven seconds before revealing the meaning okay अभी America और other western countries they have put sanctions on Russia okay sanction मतलब होता है official permission or approval तो रोने sanctions लगा है मतलब रोने permission हटा दी है ठीक है which part of speech does belong to permission or approval है all right next word is barrage इसके pronunciation में ध्यान दीचेगा barrage क्या मतलब होता है okay barrage का मतलब होता है overwhelming quantity कभी-कभी जब कहीं से firing होती है बहुत जादा firing उसे भी barrage कहते है चिक है तो यह इसका meaning है overwhelming quantity quantity है next word is curve curve क्या मतलब होता है curve का मतलब होता है curve का मतलब होता है to restrain power action limit limit लगा देना चीक है तो access को limit कर देना किसी चीज को restrain कर देना यह क्या है act है तो क्या होगा यह next one is unravel unravel क्या मतलब होता है interesting word है unravel का मतलब होता है unravel का मतलब होता है start to fail and no longer stay together as a whole चीक है ना का में अभी की शुरुवात हो या फिर एक साथ न रह पाए ऐसा कुछ चीक है two से शुरू हो रहा है to start to fail तो यह क्या होगा verb next one is unilaterally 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 का मतलब होता है uni लगा होगा है prefix uni है uni का मतलब कैसे होता है one से होता है unilaterally का मतलब है by means of one part of party एक party या एक पार्ट के related चीक है by means means main word यहाँ पर क्या होगा यह एड़व चीक है तो एड़व मतलब कि यह किसी भी noun और प्रॉराण को शोटके और बाखी चीजों को qualify करेगा next one is centrifuge थोड़ा technical word है यह लगिन चुकिए एक नेटवर में use हुआ तो जब तक आब मैं को बताता हूँ जो हमारी प्रैनेट अगल है वो दो forces से गवन होती है centrifugal force और centrifugal force टीक है इन दोनों के balance से ही वह स्थर रहती है तो centrifugal force को यूज करता है तो separate particles from a suspension की suspension से separate हो जाए चीक है और यह noun right next one is leverage again an interesting word इसकी क्या मेनिंग होती है let me know in the comment section okay leverage के मतलब बोता है कुछ एक advantage कुछ power to act effectively कुछ अचानक से कुछ मिल जाए ठीक है यह कोई advantage हो market में यह कहीं होती चीक है इसका मतलब क्या होता है sorry which part of speech does it belong to now क्योंकि advantages right next what is signatory signatory क्या मतलब होता है signatory का मतलब होता है someone who signs and is bound by a document bound क्या होता है legally required नहीं सकते है legal duty चीक है generally यह देशों के पीश में condition के बीश में यह जो बड़े बड़े बिश्रत होते है उनके बीश में होता है and since it is someone to someone क्या है now penultimate word is sensitivity sensitivity का क्या मतलब होता है penultimate का मतलब होता है last but word मतलब होता है इसके बाद एक और बचा है sensitivity का मतलब होता है aware of and able to understand other people and their feelings ठीक है लोगों की दूसरी लोगों की धावनाओं को समझना और उनका aware भी रहना conscious रहना कि अच्छा ऐसी चीज़े भी है ठीक है समेधन्शी अल्हिंदी में नावन next word is Scuttle Scuttle क्या मतलब होता है S-C-U-T-T-L-E Scuttle का मतलब होता है Intentionally undermined ruin or cause to fail you know जानभूज के fail कर देना या undermined करना undermined का मतलब होता है हलका से नीचा दिखाना ताइप का तुछ ठीक है और चुमकी ये undermined ruin cause है तो ये क्या होगा blues का मतलब होता है I'll give you five to seven seconds to guess it and mention in the comment box okay blues का मतलब होता है state of depression okay ठीक है तो अगर मैं ऐसे कहूं कि I've lost my job and that's why I'm in blues ठीक है I'm depressed तो वो ये इसका उसे का एक exam तो ले it's a noun ठीक है part of speech the next word next set of words is embark on इसका मतलब क्या होता है बताए मुझे comment box में embark on का मतलब होता है to start a journey which would take a long time to complete okay ऐसी यात्रा शुरू करना जो की एक लंबा समयले की पूरा होने के लिए और यह और यह क्या है which part of speech does it belong to it's a phraser verb right क्योंकि एक verb है जो effect चाहिए वैसा produce करने की capacity तो यहां पर capacity की बात हो लिए capacity क्या है which part of speech does it belong to efficacy and capacity noun right okay next one we have at large interesting word बताए यह क्या मतलब होता है इसका at large का मतलब होता है general fashion ठीक है और यह क्या है is an adverb ठीक है तो जब कहते हैं कि prisoners were at large तो prisoners जो बंदी थे वो खुले घूम रहते ऐसा कहते ठीक है इसका uses next one is catapult catapult के क्या मतलब होता है catapult क्या मतलब होता है तो move at a breakneck speed breakneck speed क्या होती है breakneck speed मतलब is exceedingly fast इतनी तेज कि आपका गर्दन लगे तो गर्दन टूट जाए breakneck speed ठीक है यह भी एक फ्रेज हो गया और catapult चुनकि यहां 2 लग आपए तो which part of the does it belong to verb तो catapult गोलेल को कहते है और यहां पे वर्ब की तरी इस हुआ है तो यहां पे इसकी memory ऐसे रिकलती है यहां पे इसकी इसकी चलना next word is benevolence इसका क्या मतलब होता है let me know benevolence का मतलब होता है inclination to do good अच्छा करने की प्रारुति और which part of the speech noun right next word is prolonged इसमें देखिये इसमें अंदर एक वर्चुटा था वर्ट घुसा हुआ है long तो इसे connect करिये prolong का मतलब होता है relatively long in duration as I said टीक है लंबा हो duration के sense में लंबी अवधी और यह क्या है adjective चीक है next word is dampen dampen न क्या मतलब होता है dampen का मतलब होता है lesson in effect ठीक है dampen actually जब कोई चीज moist हो आती है नमी तो उसको dampen कहते है ठीक है तो लेकिन यहां पी जो sense है हिंदु अडिट्रम में वह है lesson in effect और यह क्या है it is a verb ठीक है next word we have got slash ठीक है slash क्या मतलब होता है slash क्या मतलब होता है next word we have is spur spur क्या मतलब होता है let me know in the comment box spur क्या मतलब होता है to make something active stimulate something तो जैसे कि ऐसे क्या सकते है कि consumption in the country was spurred by doing something तो महेंगाई कम करके consumption को stimulate कर दिया गया है और यह क्या है यह verb है आज का पहरा वोलत है jurisprudence इसका मतलब आपको यहाद है मार्च 21st होगी है सारे वोल्स डिसक्स हुएते है jurisprudence का मतलब होता है legal system जो judges का courts का legal system होता है वो होता है system है तो यह क्या होगा which part of speech is it going to belong to noun right yeah the next word is adjugate adjugate का क्या मतलब होता है let me know in the comment section okay adjugate का मतलब होता है bring to an end so again course से related है कि अगर if some case is adjugated that means it is brought to an end वो case खतम होयाता है चीक है suit का legal suit यह होगी है so adjugate है bring है main verb तो इसमें क्या हो गई है verb right yeah unedifying nice word what does unedifying mean okay unedifying का मतलब होता है unpleasant in a way that causes disapproval चीक है disapprove करना यह ऐसा महसूस होना की you know disapproval अपने आप हो जाया ऐसा कुछ चीक है और चोकिए unpleasant है तो यह क्या होगा adjective right unedifying adjective right unedifying adjective जो main word meaning sense करता है अगर जो वो होता है वही main word भी होता है तो for example यहां पर unpleasant adjective है तो unedifying adjective होगा ब्लिंग ब्रिंग वर्ब है तो mean जो वर्ड हो भी वर्ब होगा system नाउन है तो जो डिप्रिंग भी नाउन होगा चीक है next fall is deprecate deprecate तर्विकर क्या मतलब होता है yes तर्विकर मतलब होता है express a strong disapproval of यहां भी disapproval है यहां भी disapproval है जो कि एक के इतिवल है इसलिए वो लोग इस पर बात कर रहे है तो इसका मतलब ही होता है कि अस हमती प्रदान करना इंदियन गोले तो disapprove करना अप्रूव ना करना जीक है अब express है यहां पे main word तो यह क्या होगा verb write peruse peruse क्या मतलब होता है peruse का मतलब होता है examiner consider with attention and in detail सादानी पूरवक्स जाच करना यहां चीक है examiner main word यहां पे verb write next word is revoke revoke का क्या मतलब होता है यह कि easy है revoke revoke का मतलब होता है cancel करना officially ठीक है तो कोई भी धाराज अगर चालू लागू होती है अगर port उसको revoke कर देती तो मतलब उसको narrow and void declare कर देती है उससे cancel कर देती है cancel है main word तो which part of speech will it belong to verb right next word is disconcerting का मतलब होता है disconcerting का मतलब होता है causing an emotional disturbance ठीक है underscore एक symbol भी होता है hyphen के जगा जो नीचे थोड़ा होयाता है underscore होयाता है यह यह भी underscore होता है ठीक है okay underscore का मतलब होता है sorry emphasizing the importance of something okay okay just one moment yeah और यह कांस आपड़ कांस आपड़ा है यह है verb यह है verb अब इसके बाद next word है conscience conscience का मतलब होता है conscience का मतलब होता है conformity to one's own sense of right conduct ठीक है yeah तो अपना खुद का moral stand ठीक है कि मैं कैसे सरस्ता हूँ मेरे नैतिक मेरे नैतिक मुल ले कैसे है उसे conscience कहते है कि मेरे हिसाब से क्या सही है क्या गलत है और यह होगा now right next what is circumscribe circumscribe का क्या मतलब होता है circumscribe का मतलब होता है यह कि अपने ही रहे मिन में रहना आ या फिर बंद कर ना वैसा कुछ और चुंकि यह री zatिक है क्या मतलब यह को बहा था आच को जोड़ा स्टेंड ओफ ए स्टेंड ओफ का मतलब होता है इस तेल में डेटलोग बिट्वी इक्वाल मेंच्ट आपोनेंट्स दो बराबन के लोग हैं फोर इंडिया और चाइना और उनका जो अलुसी की बीच है वहा था दो साल पहले तो वह कहेंगे स्टेंड ऑप की दिसेनाए तयार खरीती हैं चुकि एक्वली मैच्ट थे इसलिए कुछ कॉंपूशन निकल पा रहा था उसका तो वह स्टेल मैट जब ऐसे कॉंपूशन ने निकल पाए तो उसे स्टेल मैट कह सकते हैं डेटलोग कह सकते हैं स्टेंड ओफ कह सकते हैं चिक हैं विच पार्ट अब इस पीच अड्री पाए तो उसे यहां पर यहां पर देटल में यह डटलोग इस टेल में यह डटलोग क्या होगा नॉन होगा right अनुछर अक्यूटि की कारण ठीक है और किस टॉपच है तो क्या हुआ यह लॉपजांप इस टॉपच इस टॉपच इस टॉपच इपना राइट मल्टि लेटर करें बहुत अब सुनते हैं मल्टि लेटर अग्रिमेंट हुआ है इन देशों के बीच में और ऐसे क्या मतलब ह हो हाँ मटि लेटर का मतलब होता है वह बहुत सारे एसपेक्ट और जिस टेसली चीज़ के ठीक है क्या लग रहा है यह क्या हो सकता है प्रोनाव जब और वक्रिकॉस कभी भी यह किसी भी नवान को क्वालिफाइग करे गा है अटिक एग्रिमेंट नावन हैं मृच्टि एज्जेक्टिव कॉलिफाई करते हैं, और नेक्स वर्टीज ड्रॉपिल, set of words, drop in क्या मतलब होता है? drop का मालुम है, in का मतलब मालुम है, drop in is a, okay, drop in is visit non-informally and spontan early, अकस्मात आजाना किसी के घर या फिर कहीं पहुंच जाना informally, छीक है? इस पॉंटिविस्ट्री मतलब एकाएक, चीक है, अच्छा, क्या है ये, पार्टो को स्पीच, फ्रेजर वर्ब, देखिए, यहाँ पर एक वर्ब है, रॉप्ट इन, चीक है, तो यह फ्रेजर वर्ब हो गया, सफाइस, next word is सफाइस, सफिशेंट से काएक वारियंट है, चीक ह और क्या है ये, बी है, बी क्या है, बी मेन वर्ड है यहाँ पर, ठीक है, clear, stand still, a little bit similar to stand off, क्या है stand still, a situation in which no progress can be made or no advancement is possible, same चीज चीज चो यहाँ पर है, ठीक है, कोई progress नहीं हो सकती, बस यहाँ पर दो equally matched opponents है, यहाँ पर नहीं है, ठीक है, तो इसको catch 22 होते है, ठीक है, जहाँ पर कोई progress नहीं possible, एक signal है, चारो ताफ पर गारियां आगी, तो catch 22 हो जाएगी, ठीक है, यह क्या है, part of speech, noun, right, Precept, Precept क्या होता है, Precept होता है, a general rule that helps you decide how you should behave in particular circumstances, एक general rule, एक normal medium, जो आपको बताया है कि आपको किसी विशेश परिस्थियों में कैसे वर्ताव करेंगे, वैवार करेंगे, चीक है, तो यह होता है, Precept, अप्रिसेट कर रहा है, rule से, rule क्या है, noun, pronoun, adjective, rule is a noun, right, outreach, very interesting word, outreach क्या मतलब होता है, outreach का मतलब होता है, extent of reaching out, okay, so let's say you approach me saying that to conduct a session on idiom and phrases, okay, so you have approached me, you have reached out to me, that is where we are talking about your outreach, ठीक है, यह outreach का मतलब होता है, क्या है, noun, right, add odds, again, understand, interesting set of words, क्या होता है, add odds, क्या मेंनी होता है, comment section, okay, add odds का मतलब होता है, in disagreement, ठीक है, मद भेध होना, alright, और क्या है यह, क्या रखता है आपको, set of words है, ठीक है, कोई verb है, इसमें क्या, है क्या, नहीं न, right, यह idiom हो गया, ठीक है, जिस freezer verb में अगर verb ना हो, तो most likely वो idiom होगा, और अगर verb है, तो वो freezer verb होगा, ठीक है, एक यह, दो दिन पहले हमने immobilization की बारे में पढ़ा था, remember, आज आया है demobilization, क्या मर्लब बता है demobilization का, आज है कल के video देखेगा, आपको मिल जाएगा immobilization, demobilization का मतलब होता है, act of changing from a war basis to a beast basis, तो जब मार कह लेते हैं कि सुलाय हो गया, इंडिया चाहिना की पिछ लोची वो हो गई और दोनों आपको सैनिक की तुप्लियों को हटाना शुरू कर गया, तो हम कहेंगे demobilization of proofs is happening, demobilization is happening, ठीक है, act है, act क्या होता है, noun होता है, right, उसके पहला word है behest, behest का क्या मितलब होता है, बताइए, सोचे, behest का मितलब होता है, अंदर command and request, ठीक है, तो बोलते हैं कि at the officers behest, the employees acted like that, ठीक है, ऐसा कुछ, command पे request पे, which part of the speech, बताइए, command या request क्या होता है, noun right, या, तो authoritative adjective है, command noun है, ठीक है, next one is innocuous, innocuous है क्या मितलब होता है, देखी, I-N-N-O-C-E-N-T, innocent बनता है, इसको या ठीक है, इसको या ठीक है, आए देखते हैं कि मिनिंग क्या होता है, क्या मितलब होता है, पावर्स का मितलब होता है, deviating from what is considered moral right proper or good, अच्छे से अलग कुछ भी हो, वो पावर्स हो ठीक है, misuse of law rather, चीक है, तो वो सही फिट्पेटिक है वैसे, तो जो भी सही ना हो, next what is sedition, sedition मितलब होता है, आज का तो बहुत पावर्स का मितलब होता है, sedition का मितलब होता है, गवर्मेंट की खिलाब कुछ भी बोलने पे, sedition काते हैं, not government की खिलाब मितलब कुछ भी देश्ट्रो के तुल है, and in legal action inciting resisting to lawful authority intending to cause the disruption, जो की सरकार का तक्ता परत करते हैं, चीक है, वैसा कुछ, देश्चे खिलाब कुछ बोलना, sedition, action है, action क्या होता है, non होता है, right, Disconcerting, इसका हमने एक दूपर पर discuss किया था, यह word, याद मी निया, सोचिए, कैस करिए, बताइए, comment section में लोग सकते हैं, Disconcerting का मैं बता है, causing an emotional disturbance, ठीक है, और यह disturbance है, तो यह क्या होगा, adjective, okay, causing है, इसलिए adjective होगा, sorry, next word is cloud, cloud का मतलब होता है, cloud का मतलब होता है, influence, ठीक है, जिसका कोई special advantage हो या special influence हो, उसे cloud कहते है, और क्या है, noun, right, promptitude, इसका क्या मतलब होता है, promptitude का मतलब होता है, इस चोटाता word शुपा है, prompt, ठीक है, prompt में क्या मतलब होता है, तुरंद, right, instant action, prompt action, characteristic of doing things without delay, same meaning, almost same meaning, ठीक है, और यह क्या है, noun है, क्या मतलब होता है, क्या मतलब होता है, क्या मतलब होता है, lack of attention, consideration, for thought and thoroughness, in other words, not careful, जिसको जो attentive ना रहे, ठीक है, वैसा कुछ, और क्या है यह, part of speech, adjective, ठीक है, foment, interesting word, family क्या मतलब होता है, state of public opinion, public का जो opinion है, उसको थोड़ा सा हिला देना, थोड़ा सा उतर पुतर कर देना, public को सोचने भी मजबूर कर देना, ऐसा कुछ, ठीक है, उसे कहते है, foment, और यह verb है, ठीक है, stem, stem का क्या मतलब होता है, as a noun, तो हम लोग सब लोग जानते है, पेट के दने को stem कहते है, as a verb क्या मीनिंग होता है, stem का मतलब होता है, to stop something that is increasing or spreading, ठीक है, तो यह है stem की मीनिंग, और अब ज़िए verb है, चलिए शुरू करते है, आज की review of series, we have got a lot of words, lots of adjective, noun and verbs today, the first word is scrutiny, उसका क्या मतलब होता है, यह तो मुझे comment section बता ही, अपर yes करिये, record करिये, क्योंकि यह हम March 20, March 30 को discuss कर चुके हैं यह सारे words, okay, scrutiny का मतलब होता है, close or minute examination, यहां पर देखिये, minute लिखा हुआ है, spelling होई है, लेकिन यहां पर pronunciation इसका minute हो जाएगा, minute नहीं होगा, क्योंकि जो minute होता है, उसका मतलब होता है, जिसके 60 seconds होता है, यहां पर minute मतलब बहुत closely, you know, और examination मतलब assessment, तो यह होता है scrutiny का मतलब, ठीक है, और which part of speech does it belong to, examination है, examination क्या होता है, noun, right, yeah, next part we have got is inevitable, inevitable क्या मतलब होता है, comment box से मुझे पता हिए, okay, inevitable का मतलब होता है, incapable of being avoided or prevented, जिससे, जो होना ही है, okay, जिसका होना रोका रहा सकता, वैसा कुछ होता है, inevitable, तो यह होती inevitable की meaning, और यह क्या है, incapable है, तो incapable क्या होगा, adjective, right, next part we have got is embody, embody का क्या मतलब होता है, embody का मतलब होता है, represent or express something abstract in tangible form, abstract कुछ है, कुछ ऐसा है, जो tangible, जो body form में नहीं है, उसी tangible form में present करना, ठीक है, तो अगर कोई cause है, कोई group किसी cause के रिए लड़ रहा है, ठीक है, तो अगर कोई policy, कोई rule pass होता है, जो उस cause को वो कर देता है, क्या कहते है, allow कर देता है, या फिर fulfill करता है, तो उससे कहींगे कि वो rule embody कर रहा है, उस cause को, ठीक है, तो यह embody का मतलब होता है, कि कुछ abstract है, कुछ FHC है, जो कुछ feeling है, उसको tangible form में, थोस form में प्रस्तुत करना, ठीक है, और यह क्या है, verb है, right, next word we have got is cursive, cursive वह क्या मतलब होता है, याद है किसी को, cursive का मतलब होता है, using force or the threat of force, बल प्रोग करना या फिर बल प्रोग की धंकी देना, ठीक है, तो इसका norm part है, वो है caution, ठीक है, और यह क्या है, अगर norm caution है, तो cursive adjective हुआ, right, right, self-incrimination, sorry, self-incrimination क्या होता है, okay, incrimination मतलब acquisition होता है, ठीक है, जब self-incrimination की बात कटे हैं, तो अगर मैंने कोई crime किया है, और मैं पुलिस को जा कि सबूत देगू, कि मैंने ये crime किया है, तो आप मुझे address कर दीचे, तो यह होगा self-incrimination, ठीक है, the giving of evidence that might tend to expose the witness to punishment for crime, ऐसा evidence देना, ऐसा सबूत देना, जो कि, जो सबूत दे रहा हूं, मैं witness हो, मुझे expose कर दे, to punishment for crime, जो punishment है, उसके लिए, चीक है, और ये क्या है, क्या है, ये giving main चीज आगे निकल क्या है, ये giving क्या है, यहाँ पर, noun है, right, gerund form है, noun कही है, चीक है, याद रुखी, अजरund, next word is disseminate, disseminate क्या मतलब होता है, disseminate का मतलब होता है, spread information, इसे क्राइब, it reaches many people, ऐसी, क्या करता है, information को फैलाना कि, बहुत लोगों तक पहुच पाए, ठीक है, इसे disseminate क्याते है, dissemination, norm हो गया, इसका, disseminate क्या हुआ, to spread, spread क्या है, word by right, next word is stringent, इस स्रिशन में क्या मतलब होता है, comment section में मुझे बताइए, preferably, और चब comment section में हम बताते हैं, तो word भी रिखागा नहीं, क्योंकि, जब meaning आगी, तो मिझे समय नहीं आता है, किस word से, कभी कभी समय में आता है, कभी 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 समय में आता है, कभी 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 नहीं आता है, stringent मतलब होता है, demanding strict attention to rules and procedures, ठीक है, ठीक है, furnish, furnish का मतलब होता है, furnish का मतलब होता है, to supply or provide somebody with something, ठीक है, generally, जब documents submit करते हैं, कुछ भी, तो हम कहते हैं, I have furnished income tax documents, ऐसा कुछ, तो जब किसे कुछ supply करते हैं, प्रोवाइड करते हैं, तो उसे furnish करना कहते हैं, और tools लगा हुआ है, तो क्या होगा यह, verb right, right, detainee, detainee का क्या मतलब होता है, detain का मन करने क्या मतलब होता, जो इसमें inbuilt world है, detain का मतलब hold में रखना, right, detain करना मतलब अपने पास रखना, detainee मतलब custody, somebody held in custody, तो इसका एक और शब्द है, incarcerated, इसको भी कहते है, और यह क्या है, नाम, चीक है, grave, grave का मतलब तो वो graveyard वाला तो आप जानते ही है, चीक है, और यहां पर grave का क्या मतलब है, in that sense, grave की economy नहीं क्या है, grave concern, you know, I have a grave concern, grave concern का मतलब होता है, causing fear or anxiety by threatening great harm, बहुत बरे नुकसान की, बहुत बरे नुकसान मतलब great harm, बहुत बरे नुकसान की धंकी देते वे बहर पैदा करना, या anxiety पैदा करना, anxiety मतलब हर बढ़ाहत तरह की कुछ हो सकती है, चीक है, और यह क्या है, part of speech, यह है adjective, पहला word है, cohesion, cohesion है क्या मतलब होता है, याद है आपको, बताहिए मुझे comment box में, या फिर guess करिए, cohesion का मतलब होता है, tendency to unite, चीक है, तो ऐसी tendency जो unite करते हैं, और साथ रखे, ऐसी भावना, चीक है, ऐसी प्रवृत्ति, सही शब्द हैं, और कौन से part of speech होगा यह, cohesion, tendency है तो क्या होगा बताएए, सोचिए, tendency है तो यह noun होगा, राइट, चीक, moving on, इसके pronunciation भी ध्यान तीजे, assuage, चीक है, A A A C P U A G, इसका क्या मतलब होता है, यह भी हमने उस दिन पढ़ा था, का किस्वाद इसे क्या मतलब होता है, to pacify, calm, शांत करना, ठीक है, मनाना थोड़ा कुछ हब तक कह सकते हैं, ठीक है, pacify करना, और to pacify है तो क्या होगा, verb, right, part of speech, right, next word we have got is orientation, ठीक है, orientation में क्या मतलब होता है, तो किसी स्थिती से अपने आपको familiarize करना, परिचित करना और उसके हिसाब से adopt करना, अपने आपको adjust करना, ठीक है, अंत में ION लगा हुआ है, ठीक है, तो क्या हुआ यह, noun right, right, next word which we have got is, stalemate, stalemate का मतलब, ऐसा noun तो आप लोगों ने जानती ही होंगे, verb भी होता है, verb में भी same ही मतलब होता है, ठीक है, ठीक है, चेक में generally stalemate यूज करते हैं word, जब चीचे ऐसी रहती हैं कि कोई भी खिरारी, एक खिरारी आगे ना बढ़ा पाए और वो हारने लगे, ठीक है, तो bring to a standstill, जैसे मैंने कहा कि कोई खिरारी जब अपने गेम को आगे ना बढ़ा पाए, क्योंकि बुरिचाओ तो अपने फस्स चुका होता है, तो उससे कहते है, यहाँ पे इसका, उस दिन उसका, यूज चो है, एजब वर्ब क्या कहता है, इसलिए to bring to a standstill, कि ऐसी हिस्थिती में ले आए, कि वहाँ से there no progress possible, ठीक है, और to bring है, तो क्या होगा, यह verb, ठीक है, inherent, inherent है क्या मतलब होता है, comment box में बताइए मुझे, okay, inherent का मतलब होता है, existing as an essential constituent or characteristic, ठीक है, inherent का मतलब होता है, कोई भी ऐसे चीज जो essentially अंदर हुई, उसका element अंदर हुई, ठीक है, तो यह inherent का मतलब होता है, और यह क्या है, adjective है, ठीक है, next word which we have got is, repatriation, repatriation का तो एक दिन भी होता है, मेरे कहाँ से, जो इंडिया में मना जाता है, क्या होता है, repatriation का मतलब होता है, the act of returning to the country of origin, तो अगर कोई भारत वासी है, और वो बाहर गया हुआ है, कमाने या फिर पढ़ाई करने, जो वो वापस वह आएगा, तो उसे कह सकते हैं, यह repatriation हुआ है, ठीक है, homecoming भी बोलते हैं इसको, और यह क्या है, act है, act क्या होगा, noun right, ठीक है, चलिए, impediment, impediment है क्या मतलब होता है, impediment का मतलब होता है, कोई रोड़ा अटकाना, something that interferes with or delays action of your case, कोई भी action, कोई भी काम चल्ला है, कोई भी चीज का progress हो रहा है, उसके कुछ भी ऐसे obstacle create कर देना, या फिर कुछ आता करना, जिसे वो delay हो जाए, उसे कहते हैं, impediment, impediment है, अब यह something है, something क्या होगा, noun right, next word which we have got is spillover, very interesting word, spill का क्या मतलब होता है, पहले मुझे यह बताए, spill मतलब कि जब कोई चीज भर जाती है, वो बाहर किरने लगती है, तो वो इसे spillover कहते हैं, right, अच्छे, यहाँ पर क्या मतलब निकल के आ रहा है, a situation of feeling that starts in one place but have, then begin to have, happen or have an effect somewhere else, ठीक है, तो ऐसे situation जो एक जगा शुरू हुई, लेकिन उसके consequences, उसके repercussions, उसके effects कहीं और भी महसूस होने शुरू हो गया है, चीक है, जैसे कि sample लीजिए कि रूश और उक्राइन में war शुरू हुआ, यहाँ पर आपके sensex और निफ्टी बगारा गिर गए, तो यह spillover कह सकते हैं, यह क्या है, situation है, तो क्या होगा, noun, right, noun, चलिए, next word which we have got is booster, बोस्टर का क्या मतलब होता है, support तो अपने देखी लिया, और क्या मतलब होता है, okay, बोस्टर का मतलब होता है, support and strengthen, चीक है, मजबूती देना, support करना, चीक है, और यह support है, तो क्या होगा, यह, verb, right, right, next word which we have got is strive, what does strive mean, let me know in the comment section or you can guess in your mind, strive means attempt to employ, to apply your efforts, attempt by employing efforts, okay, so when you put some effort, okay, let's say you are putting efforts on improving your vocabulary, so you are striving to achieve your goal, okay, of having a good world power, तो यह मतलब होता है, strive का attempt by employing effort, effort employ करना, effort लगाना, effort लगाने के attempt को कहते हैं, इस ट्राइब, ठीक है, और यह क्या है, attempt है, तो यह verb होगा, right, the first word is repeal, repeal का क्या मतलब होता है, any idea, याद है कुछ, repeal करना, किसी act के बारे में, कुछ act repeal करना, चाहिए, okay, so repeal का मतलब होता है, official or legal cancellation, जब work की तरह use करते हैं, that means you are cancelling something, any act is being repealed, ठीक है, but here it's being used as a noun, so noun की, इसा मैं तो बता ही दिया, यह noun है, right, तो इसका मतलब cancellation, cancellation i-o-n है, तो noun होगा, ठीक है, most likely किस में इसा होता है, next one is nod, nod का क्या मतलब होता है, यह जो मैंने, एसे करके हाम ही बढ़ते हैं, इसे लिंक है, not का मतलब, okay, not का मतलब होता है, sign of ascent, हाम ही बढ़ना, ठीक है, तो यह होता है, और ascent है तो क्या होगा, noun, right, next one is vociferous, vociferous का मतलब होता है, याद है कुछ, have you known in the comment section, vociferous का मतलब होता है, expressing opinions in a very loud or forceful way, so, एगर कोई, कोई प्रशन हो रहा है, वहाँ पे they are acting vociferously, तो वैसे होगा, कि they are expressing their opinions, उनकी जो मांगे हैं, वो बहुत ही loudly उपिछ कर रहे हैं, मांग रहे हैं, चीक हैं, तो वैसे होता है, और vociferous क्या होगा, expressing opinions in a very proud or forceful way, adjective, ठीक है, so, ऐसे कहां सकते हैं, their demands were very vociferous in nature, demands बहुत loud थे, jurisdiction, next word, इसा क्या मतलब बता है, यह तो हमने 10 दिन पहले करीब discuss किया था, अभी जो हॉल में case हुआ था, जब पंजाब पुलिस आई थी, दिल्ली और बगाजी को ले आ रहे थी, और तो वहां पर चुरिस्टिक्शन का इश्यू था, दिल्ली पुलिस और पुलिस में इंवार्डी, चुक है, चुरिस्टिक्शन मतलब होता है, the territory within which power can be exercised, तो पंजाब पुलिस की, पंजाब पुलिस की जोरिस्टिक्शन वह पंजाब में लिमिटेट होती है, दिल्ली पुलिस की दिल्ली में, तो एंट है, अच्छा, territory है तो क्या हो गई है, part of speech, ION भी है यहां पे, right, right, next word we have got is adjoin, adjoin है क्या मतलब होता है, it makes sure the word join भी है, ठीक है, adjoin का अटलब होता है, share a boundary, कहते हैं न, adjoining lines, right, general territory में आपने पढ़ा होगा, तो जो boundary share करते हैं, adjoining countries कह सकते हैं, ठीक है, और यह share, share क्या है यहां पे, sharing a boundary, verb, right, next word is insurgency, इसका क्या मतलब होता है, insurgency का मतलब होता है, attempt to take control of a country by force, तखता पलत हिंदी में बोलते हैं, पाकिस्तान में होता रहता है, अब इस यह रंका में भी हुआ पुछा साही, चिक है, तो यह होता है, और यह क्या है, attempt है, attempt क्या होगा, now, चिक है, यहां attempt आप सोचोंगे, यहां attempt तो वर्ब क्यों नहींगी, attempt तो mainly verb ही होगा, लेकिन यहां पे एक attempt की बाग की जा रही है, country को forcefully control में लेने की, चिक है, अगर यहां पे two attempt होता, तो फिर नहीं कहा सकते हैं, वर्ब था, ठीक है, next what we have got is piecemeal, piecemeal क्या होता है, piecemeal का मतलब होता है, one thing at a time, generally करते हैं, piecemeal distribution, ठीक है, तो एक बार में एक चीज, यह piecemeal होता है, और यह क्या है, adjective, distribution है, piecemeal distribution है, piecemeal adjective है, जो ही distribution noun को qualify कर रहा है, next what is steadfastly, steadfastly का क्या मतलब होता है, steadfast का क्या मतलब होता है, steadfastly का मतलब होता है, with zero determination, कि, I pledge steadfastly, that I will clear bank pew exam this year, getting the sense right, यह क्या है, I pledge steadfastly, pledge, steadfastly जो pledge को qualify कर रहा है, कोई भी adjective, non या prono qualify करेगा, उसके beyond, बाकी सारी चीजों को adverb qualify करता है, चीक है, तो यहाँ पर pledge steadfastly है, adverb है, जो कि pledge को qualify कर रहा है, तो यहाँ दूसरे adverb को भी एक adverb ही qualify करता है, इस example को भी बात में देखेंगे, चीक है, यह adverb है, next we have got is hostile, hostile तो हम पढ़े थे शायद तीचा दिन पहले, क्या मतलब होता है, hostile का, hostile का मतलब होता है not friendly, characterized by enmity or ill will, ill will desire, friendly नहीं है, not friendly in simple terms, hostile, hostile क्या है, hostile क्या है, adjective, ठीक है, तो कहते हैं territory को hostile territory, जो, let's say इंडिया पाकिसान का border का जो एरिया है, उसों कहते हैं hostile territory, ठीक है, तो वहाँ पे ज्यादा friendly approach नहीं होता है, likewise, purview, comment section में कुछ तो लिखिये, purview का कुछ को idea रहा होगा, okay, purview का मतलब होता है, the range of interest or activity that can be anticipated, ठीक है, तो, किसी range को कहेंगे, ठीक है, तो जैसे बालेंगे कि this particular case is under Supreme Court's purview, ठीक है, तो Supreme Court के purview के नहींता है, मतलब हुँआ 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 है, रिजर्व करेंगे है, और यह क्या होगा, रेंज है तो, पहला वाल है, Deficiency, इसी मेनिंग मालू में आपको, अगर मालू में तो कमें सेक्शन में बताइए मुझे, या फिर गेस करिये, जमाग में अपने, Deficiency, Malnutrition, कुछ यादा रहा है, जैसे कि Malnutrition के Sense-made Deficiency को यूज करते हैं बहुत ज्यादा, कि Malnutrition Serious Deficiency है, और यह State है, तो कि क्या होगा, Nounright, Next one we have got is Lacunae, Lacunae क्या मतलब होता है, इसके pronunciation देखे, इसका मतलब क्या होता है, Lacunae मतलब होता है, अब Blank Gap और Missing Part, ठीक है, कुछ लिए कि Missing से चीज हो, ठीक है, Roots में कुछ Missing हो, जाके यौल कुछ Missing हो, तो उसे Lacunae बोलते हैं, और यह Gap है या Part है तो यह क्या होगा, Nounright, ठीक है, तीसे शर्ट की तरब पढ़ते हैं, Sophisticated, क्या मतलब होता है, Sophisticated का, Sophisticated यूज करते हैं, Machine Pay की टर्म्स में, Technology की टर्म्स में, Sophisticated नेट्वर्क है, बताइए, Sophisticated मतलब होता है, Ahead in development, ठीक है, जो विकास में आगे हो, ठीक है, और यह Ahead in development है, तो यह क्या होगा, Ahead है, Adjective राइट, Next what we have got is Extringency, Extringency का क्या मतलब होता है, यह तो हमने पढ़ाता है, 5-6 दिन पहले मेरे क्याल से, Extringent, Extringency का एक और variant है, Extringent, बात करेंगे, Extringency मतलब होता है, Conscientious attention to rules and details, ठीक है, Conscientious का क्या मतलब होता है, Conscientious जो बना हुआ है, वो conscious से बना है, ठीक है, और, sorry, Conscience से बना है, ठीक है, Conscience मतलब होता है कि, सही यह गलत का फैसला, तो, सही यह गलत के फैसले से related attention देना, rules and details जब बनाते हैं, उसके बारे में सही गलत का, सही सही वो करना, उसको Extringency बोलते हैं, इसका मतलब strict भी होता है, ठीक है, यह थोरी specific meaning है, और यह tension है, तो यह क्या होगा? None, right? इसका मैं बोल ला था कि Extringent एक variant होता है, तो Extringent जो होगा, वो Adjective हो जाएगा, ठीक है? Extringency Non हो जाएगा. Next word is Tangle. Tangle क्या मतलब होता है? Comment section में बताईए मुझे Tangle क्या मतलब होता है? Tangle क्या मतलब होता है, To come into conflict ठीक है? टक्राव की इस्टिती पैदा हो जाना, टक्राव में आ जाना, ठीक है? यह होता है, तो हाँ ठीक है? यह Verb है, जो कि To लगा होगा है To come into conflict, Tangling ठीक है? Next word we have got is Terminate. Termination मुझे तो सब ने देखी होगी, maximum लोगों ने देखी होगी ठीक है Terminate का मतलब होता है? Terminate का मतलब होता है Bring to an end समाप्ती पे लाना ठीक है? Terminate कर देना, खतब कर देना ठीक है? और यह क्या है? Bring to an end Bring क्या है? Verb, right? Tilt है क्या मतलब होता है? Interesting word, Tilt इसे कहते हैं Tilt चीक है? तो वैसे तो Tilt का यहां पर जो मतलब हो direct so as to favor a particle opinion of side है लेकिन अगर if I want to say that you know the weather is stormy and therefore the boat was tilting तो वो गलत नहीं होगा चीक है? यहां पर क्या कहते हैं? किसी physical object की जगा discussion को tilt करने की बात हो रही है ठीक है? ताकि एक particular opinion को favor करे ठीक है? और यह two लगावाई तो यह क्या होगा? verb, right? इसके pronunciation में ध्यान दिजेगा T के साथ लगावाई यहां T है लेकिन T के होने के पाहुद हम बोलेंगे gargantuan ठीक है? गागantuan इसका मतलब क्या होता है? gigantic से मतलब है rated थोड़ा सा कागantuan का मतलब होता है very large easy, right? gigantic भी होता है और यह क्या है? adjective okay अज सुबर सुबर हमने लैंड फॉल पर आता जब शिफ remember अज सुबर के सशन में शिफ पहुशने वाली होती जमीन के पास पानी का जहाज जो पहली जमीन दिखती है उसे लैंड फॉल बोलते है windfall क्या होता है? याद है कुछ? windfall का मतलब होता है a sudden happening that brings caught a good fortune if I say that you know you caught 500 rupee note on the road then you get something like windfall ऐसा क्या है और ये क्या है? last but not least efficacy efficacy का मतलब होता है efficacy का मतलब होता है capacity or power to produce a desired effect जो effect चाहिए उसको produce करने की capacity ठीक है यह होती है efficacy और यह क्या है now great सबसे पहला word है overseas इससा क्या मतलब होता है comment section में बताइए कुछे मैं 5-7 second से पूँँगा okay तीक है इसमें दो शर्त शुपे में overseas मतलब seas c है और over उसके ऊपर तो कहने का मतलब यह है कि into or from another country that you have to cross a sea to get through कि सागर बार करके आपको इस देश में जाना परे उससे related कोई भी चीज में यह यह क्या है आजएक्टिव क्यों आजएक्टिव क्यों आजएक्टिव क्यों रेट मतलब उससे क्यों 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 क तो किसी भी जब issue के दो तीन aspects निकल के आते हैं उसे हम कह सकते हैं टू प्रॉंच्ट त्री प्रॉंच्ट ऐसी खटके ठीक है और यह क्या होगा एजेक्ट नेक्स वर्ट विप्स्टेंट यह तो असाल शबते हैं यह का मतलब बताईए कमेंट बॉक्स में मेंशिन करिए मतलब होता है है वैसे तो होता है कि किती भी चीज से रिफ्रेंड करना मतलब की न करना उसको जैसे की स्वба मिक होता है वोट्ध के रिफ्रेंस में कि जो लोग वोत जालते हैं हॉन्ने कई जो लोग पीना छोड़ देते हैं शरब पीना ठीक है और यह रिफ्रेइन है तो क्या हो गई है वर्ब रेट नेक्स वर्डिश सब्वर्ट सब्वर्ट क्या मतलब होता है सब्वर्ट क्या मतलब होता है डिस्ट्रॉई कंप्रेटली और उसका एक संस यह भी है कि हिंडर नॉर्मल ऑपरेशन से चल ला है उसमें थोरी सी बादा दालना जो भी है और हिंडर है हिंडर क्या तो यह कौन सा पार्ट की स्पीच हुआ वर्ब राइट इसका मतलब क्या है बता है रेड कार्पेट का मतलब होता है इस्पेशल ट्रीटमेंट और होस्पिटली ठीक है तो जब किसी के आने पर लाग लंग की दरी पिछाए जाती है अपने दिखतेयों के एरपोर्ट बगारा पर वहां पर जब यूज करेंगे तो वह नॉन होग पार चीक है लेकिन जब बताएंगे कि हमने इस्पेशल ट्रीटमेंट दी जा लिए कोई डिक डिट्नक्रिया आया है बाहर से और होस्पिटल्टी स्पिशल दी जा लिए तो उन्हें कहेंगे उसे कहेंगे डेड कार्पेट ट्रीटमेंट रेड कार्पेट वेलकम लाइफ पर क्या हुआ एज़िए जाला है एक अच्छा एक्जाम्पल है next one we have got is cordial, cordial क्या मतलब होता है cordial relationship, cordial approach क्या दा रहा है cordial का मतलब होता है politely warm and friendly you know somebody you can get connected with जो थुरह बात्षित करने में खुले हूँ and polite हूँ, warm हूँ, friendly approach हूँ उसे cordial क्या है, cordial क्या है, adjective next is an interesting word amenable, amenable क्या मतलब होता है amenable का मतलब होता है responsive to suggestions and influences ठीक है, मतलब कि जो कोई suggestion आता है उसको अच्छे दिलेते हैं उसको response करते हैं, उसको अमल में लाते हैं, इसको amenable क्याते हैं ठीक है, कोई भी suggestions आता है या influence कोई करता है उसको अच्छे दिलेते हैं and what is it, adjective next word is cordial, यह तो असान शब्त है, क्याता है क्या मतलब होता है, place restrictions on ठीक है, restrictions लगाना ठीक है, और यह क्या है, verb next one is wear, हिंदी में wear नहीं परहेंगे, इसको wear परहेंगे और silent होता है इसका, wear का क्या मतलब होता है wear का मतलब होता है, change direction appropriately जैसे कहते हैं कि कोई जहाज, पानी का जहाज चल ला है और एकाई को से दिशा बज़ती तो वीड of course ठीक है, wear of the set course, ऐसा कहेंगे और यह क्या है, change है तो क्या होगा, verb, right तो कैसे लगी आपको यह revision series, थोड़ा लंबा session था, काफी सारे words है लेकिन कुछ words को देखने में आपको यह भी लग रहा होगा कि हाँ, यह मुझे हलका सा याद है, मुझे पहले से, और युनो, कुछ की meaning बिल्कुल तो रहने हो गई होगी और कुछ तो बिल्कुल नए से वर्ट दिखे होंगे, let me know in the comment section कैसा लगा आपको यह session, thank you for watching और अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया तो यहाँ subscribe कर सकते हैं, चीक है, bye bye